Hello student, this is Ram from State Tech Academy. आज हम आपको पढ़ाएंगे class 10 hindi और करेंगे चैप्टर 1 क्षितिज बुक से सूरदास के पद। और आज हम करेंगे NCERT के क्वेश्चन आंसर, प्रश्न उत्तर। और क्वेश्चन 1 से 5 तक ऑलरेडी हो चुके हैं। आज हम आपको कराएंगे क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट। क्वेश्चन 1 से 5 जो हमने कराए थे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप ओपन करके पढ़ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया है? स्टूडेंट, जो गोपियां हैं श्री कृष्ण से बहुत ही प्यार करती, प्रेम करती हैं और इसी प्रेम को उन्होंने किस प्रकार अभिव्यक्त किया है, कैसे बताया है कि वो श्री कृष्ण से के श्री कृष्ण से वो कितना प्रेम करती हैं। तो इसका आप उत्तर इस तरह से लिख सकते हैं। श्री कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने निम्नलिखित उदाहरणों द्वारा व्यक्त किया है। इसके लिए आप आ, तीन उदाहरण हम आपको बताएंगे, तो उससे ये पता चलेगा कि श्री कृष्ण के प्रति जो उनका अनन्य प्रेम है आ, वो आप आ, फिर आपको जब इस तरह से आप उदाहरण के साथ लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे कि जिस तरह से उन्होंने अपना अनन्य प्रेम अभिव्यक्त किया है गोपियों ने श्री कृष्ण के प्रति। तो उसका उदाहरण है, फर्स्ट आप लिख सकते हैं, उन्होंने स्वयं की तुलना चींटियों से और श्री कृष्ण की तुलना गुड़ से की है। उन्होंने अपने आप को आ, माना है कि वो चींटियां हैं, जैसे चींटियां जो हैं वो उनकी तरह ही हैं और श्री कृष्ण जो हैं वो गुड़ की तरह हैं। तो श्री कृष्ण को उन्होंने गुड़ के समान माना और ख़ुद को चींटियों के। उनके अनुसार श्री कृष्ण उस गुड़ की भांति है। अब स्टूडेंट्स, श्री कृष्ण जो है उस गुड़ की तरह है जिस पर चींटियां चिपकी रहती हैं और आप जानते ही हैं कि चींटियां जो हैं हमेशा गुड़ पर ही चिपकी रहती हैं। तो ऐसे ही जो गोपियां हैं वो श्री कृष्ण के साथ रहती हैं, उनसे प्रेम करती हैं और अपने अनन्य प्रेम को उन्होंने इस तरह से अभिव्यक्त किया है कि वह चींटियों के समान है और श्री कृष्ण जो है वो गुड़ के समान है और जिस पर चींटियां चिपकी रहती हैं, यानी कि गोपियां श्री कृष्ण से साथ ही रहती हैं और उन्हें छोड़ना नहीं चाहती कभी भी और उनसे प्रेम करती हैं। अब इसका एक और उदाहरण आप दे सकते हैं, उन्होंने स्वयं को हरिल पक्षी व श्री कृष्ण को लकड़ी की भांति बताया है। उन्होंने अपने आप को बताया कि वो एक हरिल पक्षी की तरह है और श्री कृष्ण लकड़ी की भांति। हरिल पक्षी तो होता है जो लकड़ी को नहीं छोड़ता, उसके साथ ही रहता है। और अब उन्होंने इस तरह से भी अपने प्रेम को भी व्यक्त किया है कि जिस तरह हरिल पक्षी लकड़ी को नहीं छोड़ता, उसी तरह उन्होंने मन, क्रम, वचन से श्री कृष्ण को प्रेम रूपी लकड़ी को दृढ़तापूर्वक पकड़ लिया है। जैसे हरिल पक्षी लकड़ी को एकदम पकड़ के रखता है, उसे छोड़ता नहीं है, तो गोपियों ने भी श्री कृष्ण को बिल्कुल वैसे ही पकड़ा है जैसे हरिल पक्षी ने लकड़ियों को जो जैसे वो पकड़ता है। तो ये इस तरह से भी उन्होंने अपने अनन्य प्रेम को अभिव्यक्त किया है। हरिल पक्षी माना अपने आप को और श्री कृष्ण को लकड़ी की भांति बताया। तो ये भी आप लिख सकते हैं। और एक पॉइंट और है, ये आप लिखेंगे, वह श्री कृष्ण के प्रेम में रात दिन सोते जागते सिर्फ श्री कृष्ण का ही नाम रटती रहती हैं। अब उनके आ, मन में हमेशा श्री कृष्ण का ही नाम रहता है, चाहे रात दिन हो, जब वो सोती हैं जागती हैं, हर समय वो श्री कृष्ण का नाम ही रटती रहती हैं। तो अब इन तीनों जो ये तीन उदाहरण हैं, इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि श्री कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने अभिव्यक्त किया है। अब इन तीन उदाहरण से आप उत्तर लिख सकते हैं, जो आप लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है। अब जो गोपियां हैं उन्होंने उद्धव जब उनके पास आया तो उनको वो लेक्चर देने लगा कि भाई आप श्री कृष्ण के प्रेम को छोड़कर योग अपनाओ। तो उन्होंने कहा कि हमें योग की ज़रूरत नहीं है, आप किसी और को जाके योग की शिक्षा दो। तो वो अब कौन सी बात है जो वो बताना चाहती हैं कि उनको जो ये प्रश्न में पूछा गया है कि योग गोपियों ने उद्धव से का योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही, तो उन्होंने इस तरह से बोला कि इसको उत्तर आप इस तरह से लिखेंगे, गोपियों के अनुसार योग की शिक्षा उन्हीं लोगों को देनी चाहिए जिनकी इंद्रियां व मन उनके बस में नहीं होते। योग तो यही सिखाता है स्टूडेंट्स की जब आप की इंद्रियां व मन आपके बस में नहीं है तो योग करो जिससे आप अपने बस में कर सकते हैं। पर आ, ये तो उनको ही सीखना चाहिए योग जिनकी इंद्रियां मन उनके पास नहीं है। जिस तरह से चक्री घूमती रहती है उसी तरह उनका मन एक स्थान पर ना रह कर भटकता रहता है। जैसे कि आप साइकिल का जो पहिया होता है तो वो घूमता रहता है, वो एक स्थान पर तो रहता नहीं है। तो ऐसे ही उसी तरह उनका मन जो है एक स्थान पर ना रहकर भटकता रहता है। परंतु गोपियों का गोपियों को योग की आवश्यकता नहीं। अब जो योग तो उनकी आवश्यकता, उनको सीखना चाहिए ना जिनका मन एक स्थान पर नहीं रहता, जिनकी इंद्रिया मन उनके बस में नहीं है। पर गोपियों को योग की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब ऐसा क्यों? क्योंकि वह तो अपना मन, वह अपने मन व इंद्रियों को श्री कृष्ण के प्रेम के रस में डुबो चुकी हैं। वो तो श्री कृष्ण से अत्यंत प्रेम करती हैं। जैसे कि हमने अभी जो प्रश्न छः किया उसमें भी हमने पढ़ा उदाहरण में कि उन्होंने इस तरह से अभिव्यक्त भी किया है। तीन उदाहरण हमने पढ़े और आप इसमें ये लिखेंगे, अपने मन व इंद्रियों को श्री कृष्ण के प्रेम के रस में डुबो चुकी हैं, इसके लिए इसीलिए उनको इस योग की शिक्षा इस योग की शिक्षा की आवश्यकता नहीं है। तो इसलिए उद्धव को बोलती है हमें योग की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा जो मन है, इंद्रियां हैं, हमारे बस में है और हमारा मन व इंद्रियां जो है हमने श्री कृष्ण के प्रेम के रस में डुबो दिया है। तो हम हमें योग की शिक्षा की आवश्यकता नहीं है, आप हमें लेक्चर मत दो। तो स्टूडेंट इस तरह से आप ये आंसर लिख सकते हैं। अब आते हैं प्रश्न आठ पर, और जो प्रश्न आठ है इसका उत्तर है ऑलमोस्ट स्टूडेंट वो क्वेश्चन ये सेवन की तरह ही है, क्वेश्चन नंबर सेवन जो इसका आंसर अभी हमने पढ़ा, तो आप भी इसे कर सकते हैं। तो आप इसे खुद ट्राई करना, अगर नहीं होगा तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, फिर मैं आपको समझा दूंगा। तो आप क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं आगे कंटिन्यू। गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? गोपियों के अनुसार इसका जो उत्तर है इस तरह से लिखना है। गोपियों के अनुसार राजा का धर्म उसकी प्रजा की हर तरह से रक्षा करना होता है। एक राजा जो होता है वो अपनी प्रजा की रक्षा करता है, हर तरह से उसको अपनी प्रजा को संभालना होता है तथा नीति से राजधर्म का पालन करना होता है और नीति से राजधर्म का पालन कर तो करना होता है राजा को। और एक राजा तभी अच्छा राजा कहलाता है जब वह अनीति के साथ यानी गलत जो नीतियाँ हैं उनके साथ जो प्रजा के खिलाफ होती हैं वो उनका साथ ना देकर नीति का साथ दें जिससे प्रजा का भला हो। तो ये जो है गोपियों के अनुसार राजा का धर्म यही है। तो आप इस तरह से इसका उत्तर लिखेंगे। तो अब आते हैं स्टूडेंट आगे प्रश्न दस पे। प्रश्न दस इस तरह से है, गोपियों को कृष्ण में ऐसे कौन से परिवर्तन दिखाई दिए जिनके कारण वह अपना मन वापस पा लेने की बात कहती हैं? स्टूडेंट जब जो श्री कृष्ण ने द्वारिका चले जाते हैं और काफ़ी दिनों तक नहीं आते, उनके वियोग में वो रहती हैं, विरह में रहती हैं, तब उनके अंदर वो कुछ चेंजेस देखते हैं। तो वो क्या चेंजेस देखती हैं जिससे वो अपने मन वापस लेने की बात कहती हैं? तो वो चेंजेस क्या हैं वो आपको उत्तर में लिखने हैं। उनके अनुसार श्री कृष्ण द्वारका जाकर राजनीति के विद्वान हो गए। उन्होंने सोचा श्री कृष्ण द्वारका में जाकर राजनीति के विद्वान हो गए हैं, अब वो राजनीति करें और उनके साथ राजनीति का खेल खेल रहे हैं। उनके अनुसार श्री कृष्ण पहले से ही चतुर थे, श्री कृष्ण तो पहले से ही चालाक थे, अब तो ग्रंथों को पढ़कर, यानी अब उन्होंने राजनीति की किताबें पढ़ ली, ग्रंथ पढ़ लिए हैं, तो और भी चतुर बन गए, और भी चालाक हो गए हैं। और द्वारका जाकर तो उनका मन बढ़ गया है, अब उनको तो अपनी गोपियों की याद नहीं आती, चाहे वो उनके विराम में है, वियोग में है, तो वो उन्हें भूल गए हैं। और जिसके कारण उन्होंने गोपियों से मिलने के स्थान पर योग की शिक्षा देने के लिए उद्धव को भेज दिया है। अब मिलना तो दूर, तो वो तो उनको याद भी नहीं करते और आ, मिलने की बात आ, तो बात की बात रही। अब उन्होंने उद्धव को भेजा कि जाओ, जो मेरी गोपियां हैं उनको अपने, उनका मन दुखी है, वो मेरी राह देख रही हैं, तो उनको योग की शिक्षा के बारे में बताओ या उन्हें सिखाओ, तो देने के लिए उद्धव को भेज दिया है। और अब यही परिवर्तन जो थे वो उन्होंने देखे और श्री कृष्ण के इसी कदम से जब उन्होंने उद्धव को भेजा कि योग की शिक्षा देने के लिए, गोपियों को, तो इसी कदम से श्री कृष्ण के उनका हृदय बहुत आहत हुआ। तो उनको बहुत दुख हुआ कि वो तो हमें अब याद ही नहीं करते हैं, हम उनके विरह में हैं, हम उनसे इतना प्रेम करते हैं, तो इससे उनको काफ़ी दुख हुआ और अब वह अपने को श्री कृष्ण के अनुराग से वापस लेना चाहती हैं। और आप ये भी लिख सकते हैं कि इन्हीं परिवर्तनों के कारण वह अपना मन वापस लेने की बात कह रही हैं। तो इसका उत्तर इस तरह से भी आप दे सकते हैं। तो स्टूडेंट आज टेन क्वेश्चन हो चुके हैं, फाइव फोर रहते हैं, वो भी हम आपको जल्दी करा देंगे। समझ आए हैं तो लाइक करना वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी हिट करना स्टूडेंट्स। और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखना, अपने फ्रेंड्स को शेयर करना। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं स्टडी टेक अकेडमी और उसके बाद है at the rate Gmail dot com पर। तो हम आपको स्टूडेंट्स फिर स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड कराएंगे। Bye students and have a good day.